अचासी नुमेरिकल निक्स्ट करन जा रहे हैं विच इस बेस्ट पॉन ट्रेंगल और पैलोग्राम लाओ अफ वेक्टर आटेशिन एक नुमेरिकल असी लास्ट वीडियो थी विच कर चुक्यां सो निक्स्ट नुमेरिकल देखो two forces whose magnitude are in the ratio of 3 ratio 5 हुम देखो तो नुम ratio given है ratio मतलब 1 लो force ही है सो तुसी लिखरे है f1 तो नुम किन्नी given है 3x और f2 किन्नी given है 5x अगे देखो give a resultant 35 Newton resultant मतलब total दा answer given है which is f equals to 35 Newton if the angle of inclination is 60 degree यह दा मतलब theta given theta is equals to 60 degree find the magnitude of each force मतलब f1 और f2 दी value तो उसी पता करनी विच x नहीं आना चाहिए ठीक है जीक सो सब तो पहला असी formula सानू पता है कि r दा formula किया a square plus b square plus 2ab cos theta ठीक है जी सो असी होन की किता r दी जगा ते की पुट करांगे f so r दी जगा ते की पुट किता तो c f और a दी जगा ते की पुट करूंगे f1 ठीक है बी दी जगा ते की पुट करूंगे f2 और a दी जगा ते की आजेगा f1 f2 is that clear अगर तुसी पिछे वाला formula यूज करना चाहने तो ओ भी कार सकते हैं तो थे तुसी लिख देना है a is equals to 3x b is equals to 5x and r is equals to 35 newton ठीक है उस तरीके ना भी लिख सकते हैं plus 2 f1 दी वैल्यू के निया 3x f2 दी वैल्यू 5x and cos 60 degree असी पुट कार देता है cos 60 degree so under root दी विच्चा था under root पुट करता है 3 3 is a 9 x square plus 25 x square plus उनते आना देखो 5 2s are 10 10 3 is a 30 so आगया 30 x square multiply cos 60 दी वैल्यू के नियूं दिया 1 over 2 so सी पुट कार देता 1 over 2 done so इस तरह था दी टर्म आजेगी so एननू इदे ना कट देता आगया 15 so सारी टर्म्स नूँ एड करो 15 25 और 9 नो so किन आजेगा 49 so these all are term 49 x square so साननू पता कि किनना हुंदा 49 7 into 7 so सी लिक सा देया 7 x into 7 x so pairing नो एक टर्म असी बाहर निकाल देती so we get 7 x 35 so असी था एक्स दी वैल्यू करनी so x किनना आजेगा 35 divided by 7 7 5 सा 35 इदा मतला साथी x दी वैल्यू किननी आगी 5 इदा मतला f1 दी वैल्यू किननी होएगी 3x 3x which is 3 x 5 इदा मतला साथी f दी वैल्यू किननी आगी 15 newton similarly तो सी f2 दी वैल्यू किननी होएगी 5x so x दी वैल्यू पुट करो 5 into 5 which is 25 newton so this is our final answer thank you